करें नमस्ता दोस्तों, उम्मीद करते हैं अब लिए अच्छी होंगे दोस्तों अभी हमारे सातं में अदिती भाई उनका तंजानिया की प्रोसेस होगा है, तंजानिया में सेलेक्शन होगया उनका, उनका इनिविटेशन लेटर आ गया and आज हमारे साथ में हैं आई उनसे मिलते हैं उनका अनुवह जानते हैं कि उनका ट्रिपल भी की साथ में अनुवह कैसा रहा अरिद्भाई आपको बहुत बढ़ा ही हो तैक्यों सुझर मुझे प्रोसेस पूरा जैनुन पहले भी जब मैंने अपलाई किया था उस पाइम से लेके और भी ऑफर लेटर आने तक टिकट आने तक तो जिस तरह से प्रोसेस स्मूथली चला है तो उससाब से मुझे करें फुली साथिस्फेक्शन है और जितना मुझे टाइम कमिटमेंट डी गई थी जो ताइम डी तो उसी ताइम प्रेम के अंदर मेरा काम हो गया इंफैक जल्दी हो गया तो ताइम फ्रेम मुझे 45-60 डीज का दिया गया था लेकिन जो मेरा जो डोकुमेंटेसन पात था जो माई एंड में अपलाई किया था 27th के राउंड तो 7th of June को मेरा इंटर्वी हो गया था और 10th of June को मुझे ओफर लेटर भी आ गया था तो टिकट भी मुझे 23rd of June को आ गी थी तो जो टिकट है मेरी वो कल मॉर्निंग ही है आप अपने परचे हमार दर्शकों को जीची है मेरा नाम है अदित्यर और मैं उत्राखंट से हूँ और में रुद्रप्रयाक से हूँ और मैंने सर के वीडियो देखे थे यूट्यूब में वीडियो देखने के बात तो जो इनका वेकेंसी का पेज आता है वट्साप में जो काउंसलर को जब मैंने यह चीज़ पूछी थी कि आपने प्रोक्यूर्मेंट की रिक्वाइर्मेंट डाली है तनजानिया के लिए तो फिर मैंने उनको कॉंटेक्ट किया कॉंटेक्ट करने के बाद उन्होंने कहा कि हाँ आप अपने डोकुमेंट्स वगरा भेज दीजिए जब मेरे डोकुमेंट्स कंपनी की तरफ से सॉटलिस्ट हो गए तो उन्होंने मुझे उसका पॉजिटिव फीडबेक दिया कि आपके डोकुमेंट्स वह आपके हमने सब्मिट कर दिया है और आपको जो है सॉटलिस्टिक हो गई है तो आगे आपका इंटर्व्यू होगा कि आगे मेंट्स पॉजए तो उसके बार जो मेरा ऐग्रिमेंट वगए जो बनना था वो अग्रिमेंट्स पॉल्स श्तर्क्त किया है अग्रिमेंट्स पॉजए रेगरिमों सम्नें एका इंटर्विए व्माधे प्रोकृफछ व्मिट के आपके पॉर्य केवल हो या हमारे आपका जो योटूब में जब मेने वीडियो देखा था मई में तो वीडियो देखने के बाद उसके बाद आपकी योटूब साइट है वहां से मैंने वीडियो करके आपके कंपनी का प्रोफाइल है वीडियो किया तो उसके बाद जो आपके पुराने वीडियो भी थे वहां से मैंने उसमें उनको प्ले किया तो एक अंडरस्टेंडिंग आ जाती है उसके बाद की यह कंपनी जैनी है या नहीं है या काम करा सकते एक हैं मेरा यह नहीं करा सकते हैं, तो जिस तरह का आपका प्रोसेस था स्फ़ू से लेके एंड कर मुन तक. पूरा का पूरा एक तरह से जो Jamming प्रोसेस होती है, कि उस तरह से, तो उसके बाद आप जो है जो जैसे ट्रस्ट इश्यू है वो खतम हो जाताए है अगर आप मैं अगर आपने अन्डर्स्टेंड कर लिया प्रोस्स को तो उसके बाद आपको यह जानना कि आपको अपनी फायल आगे फर्दर प्रोस्स कर ली है कि नहीं कर ली है, वहाँ से आप कर सकते है। तो आपने एक बार शेयर किया कि प्रस्ट कैसे बिल्ड हुआ अपने रिविव बगरा सब देखके यह सर्थ मैंने जब आपकी कंपनी का जो आपने जो वीडियो अपलोड आप करते हो जब लाइब आते हो आप इबनी में वो वीडियो जब मैंने देखे थे उसके बाद वीडियो खतम होने के तुरंत बाद मैंने मैं इस्टेंटली आपकी कंपनी का गुगल पे सर्च करके उसके गुगल ब्EEEEEWS चेक किये थे तो आपके जो गुगल रेटिंग थी या गुगल रेभ्यूस थे उनको पढ़ के तो मैंने उसमें जो ओन स्टार रेजु थे वो भी मैंने सारे के सारे पढ़े हुई थे और उ जेथी डिंद था कि आप झाल कि यह जो चाल बहुतां कि उसमें ज्यादा जो निगटीव रेवी ते जो भी वनस्टार रेईउ तो तो निग उठाते हैं आप्टर number of times call करने के बाद भी call ने उठाते बट मेरे case में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मैंने जब call हाँ यह है कि कभी call किया तो इन्हों अगर साइब किसी दूसरे काम में busy हो या फिर इनके working hours ना हो उस time पे अगर जा फिर इनका lunch time हो उस time पे अगर call किया होगा तो इन्होंने पिक नहीं किया होगा बाद में इन्होंने same day मुझे reply दिया है या to message के through या फिर call के through reply इन्होंने दिया है same day इसमें कई बार ऐसा भी होता है कुछ लोग अन ओफिशल आर्स में भी call करते हैं yes duty पे होंगे लेकर चलती हुई इसको वीडियो देखा तुरंत call कर दिया yes कई बार ऐसा होता है yes sir ऐसा हो सकता है अगर कभी ऐसा हो कोई वेक्ति अगर call करता है और call का answer ना होता तो सबसे important है एक बार या दो बार call किजिए working hours में और आप एक message drop कर सकते हैं अपना पूरा details सब कुछ mention करते और आपकी query क्या है और अगर आप unofficial hours में contact करना चाहते हैं तो WhatsApp message ही करें बैटर दाएगा so आपका overall अनुग कैसा रहा हमारी team के साथ में काम करने बाद है Sir आपके जो counselor से जो first day मेरी बात ही इस तरह से उन्होंने मुझे guide किया कि आपके पहले documents आएंगे हम आपके documents thoroughly check करेंगे उसके बाद सारे के सारे documents thoroughly check करने के बाद उनको company में submit किया जाएगा जो आपका employer है employer submit करने के बाद employer feedback देगा उसके यह सारी process जैसे जैसे यहां से आगे बढ़ेगी वैसे वैसे intimate किया जाएगा जो candidate है तो वहां से जो feedback आएगी इनके counselor वो लगातार आपको feedback देते रहेंगे तो इनके counselor है उन्होंने step wise step step wise step जैसे जैसे guide किया था जो process उन्होंने start में मुझे बताई थी प्रोसेस उन्होंने से पहले वही process अभी तक मतलब जैसा उन्होंने commit किया था पहले यह होगा उसके बाद यह process होईगी तो वही process सारी के सारी हुई है और काफी smoothly हुई है और रह जैसे मेरी process स्टार्ट हुई है मैंने हाल्ली इनको एक या दो बार कॉल किया है और वही कुछ पूछने के लिए कि काम कहा तक हुआ कहा तक नहीं हुआ वो यह खुद ही मुझे बता देते थे आपके counselor थे वो मुझे कुद मुझे कॉल कर के बताते थे कि आपकी फाइल अप time में offer letter आने माला है वो सब coordinate कर देते थे थे तो आपको दरस्व क्या संदेज देना चाहेंगे मैं sir मेरा तो यही मानना है कि अगर overseas job के लिए अगर आप देख रहे हो तो यह sir के जो videos हैं उनमें sir में जो job vacancies इनके पास आती हैं उनके बारे में detailed information इन्होंने दी होती है और इनके जो page हैं उस पे भी आप देख सकते हो अगर आपकी experience के relevant अगर उसमें कोई vacancy है तो यह आपको उसके against में पूरा guide करेंगे अगर इनके पास vacancy होगी तो ही करेंगे अगर नहीं होगी यह आपको on the spot मना कर देंगे कि हमारे पास नहीं है लेकिन अगर इनके पास vacancy रहेगी और आप shortlist होगे तो आपका process अगर आपने interview अगरा crack कर लिया तो उसके बाद interview crack करने के बाद आपको पूरा-पूरा guide किया जाएगा और आपके जो process है उसके 100% होने के chance है बहुत-बहुत धन्वाद आपको दोस्तों आपने सुना जो खुद का experience होता है जब success होती तो obviously feeling खुद को होती है आइंड जो लोग भी like in countries में जैसे हमने वीडियो अप्लोड की current requirement Singapore हो या पंजानिया हो जांबिया हो नियुजरेन जो भी requirement current में उनके लिए apply करना चाहते किसी भी country में जिसका video upload हो चुका है आप video देखने के पाद में team को call कर सकते हैं लेकिन call official arts में करें बैट रहेगा अगर unofficial arts में call करते हैं तो आप एक काम करें call ला करके whatsapp में message डाल सकते हैं आपको पूरी information दिलेगी दोस्तों अमीद करते हैं वीडियो अच्छे लगा होगा आपको और अगर पसंद आ तो अपने दोस्तों भी शेयर कर सकते हैं धन्यबाद